नमस्कार, hi everybody, welcome back to my channel and I hope you all are doing fine. आज का जो वीडियो है वो अगेन वेडिंग स्पेशल वीडियो है और आज हम बनाने वाले हैं एक velvet का ब्लाउज़ जो कि एक डिज़ाइनर ब्लाउज़ है, एक पैडेड ब्लाउज़ है और इसको डिफरेंट तरीके से मैंने बनाना बताया है। I hope आपको ये अच्छा लगेगा। अगर अच्छा लगता है तो हमेशा की तरह लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और बने रहिए चैनल पे, सजेशन भी देते रहिए। चलिए फटाफट से वीडियो देखिए।
ये ब्लाउज़ बनाने के लिए मैंने सबसे पहले ले लिया है ये डेढ़ मीटर अस्तर लाइनिंग rubia. ये है dhoti bakram. Usually dhoti buckram जो है ब्लेज़र में यूज़ किया जाता है, तो ये मैंने half mtr ले लिया है। इसका ये शाइनी पार्ट हम चिपकाते हैं एंड जो एक जो सिंपल पार्ट है उसको हम नॉर्मली रखते हैं। शाइनी पार्ट को हम Fabric पर रखते हैं, then press करके इस पर पेस्ट कर देते हैं। अब इसके बाद मैंने लिया है velvet. इसके इस ब्लाउज़ को बनाने के लिए आपको सिर्फ वन मीटर velvet की ज़रूरत पड़ेगी। ये velvet थोड़ा मैंने ज़्यादा ले लिया था। सो, चलिए अब हम कटिंग करते हैं। सबसे पहले मैंने dhoti bakram को बिछा लिया है। जो ओपन साइड है वो मेरे साइड है, बैक ओपन का हम ब्लाउज़ बना रहे हैं। उसके ऊपर मैंने ब्लाउज़ का जो अस्तर है वो भी रख लिया है। सबसे पहले हम इसको कट कर देंगे प्रॉपर एक सिंपल तरीके से। अब इसमें हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे जो कि हम हमेशा हर कपड़े में करते हैं। लेंथ हमारा 15 है, प्लस वन इंच करेंगे, 16 inch हो गया। देखिए 16 inch में ऐसे मार्क करेंगे। ऐसे करके हम Shoulder के लिए एक लाइन ड्रॉ करेंगे और यहाँ से वन इंच डाउन पे मार्क करेंगे। अब डायगोनली हम पहले शोल्डर्स मेज़र कर लेंगे। एट हमारा हाफ ऑफ Shoulder है, उसमें आप हाफ इंच थोड़ा मार्जिन रख दीजिए और ऐसे करके डायगोनली मिला दीजिए। अब यहाँ से हम हाफ ऑफ Shoulder करते हैं, जैसे कि आपको पता ही है, तो ये एट हो जाएगा, ये एट हो गया इस टाइप से। अब हम यहाँ से जो है एट हो गया एंड then अब इसको कर्व में मिला देंगे। अब वहाँ से मैंने जो हाफ इंच थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिया था उस पर हमने लाइन खींच दिया है। अब देखिए one fourth of chest plus one point five inch, तो मैंने अपर चेस्ट मेरा थर्टी एट है तो वो मैंने नाइन पॉइंट फाइव रखा एंड then डेढ़ इंच एक्स्ट्रा एंड उसी लाइन को हम स्ट्रेट वेस्ट लाइन तक मिला देंगे। नेक की बारी है, सो यहाँ पे हम थ्री इंच लेंगे नेक एंड जो इसकी लंबाई है वो हम टू इंच लेंगे इस टाइप से। आप थंबनेल में देख ही चुके हो हम इसमें कैसा नेक बना रहे हैं। सो, अब हमारे पास ये इतना बचा, यहाँ से हम हाफ इंच पे मार्क कर लेंगे एंड बॉटम से भी हम हाफ इंच पे मार्क कर लेंगे। अब हम यहाँ से यहाँ तक इसको मेज़र करेंगे, ये थर्टीन है तो सिक्स पॉइंट फाइव इसका मिड मैंने ले लिया। यहाँ से मैंने डेढ़ इंच पे मार्क किया एंड इसको एक लीफ शेप में ड्रॉ कर लिया इस टाइप से।
अब हम यहाँ से हाफ इंच ऊपर करते हैं एंड इस पूरे उसका हम मिड निकालेंगे 5.5 एंड मिड से इस 0.5 को जॉइन कर देंगे डायगनली। सो ये हमारा ड्राफ्ट रेडी है। अब हम इसे कट कर लेंगे। ये मैंने पूरा ड्राफ्ट जो है वो कट कर लिया है। ये देखिए नेक में हल्का सा ऐसे हाफ इंच का इस टाइप से स्ट्रेट कट इस टाइप से एंड देन डन। ये हमने नॉच लगा लिया है। तो ये हमारा बैक पार्ट कट हो गया है। अब हम फ्रंट पार्ट कट करेंगे। फ्रंट पार्ट के लिए जो फोल्डिंग साइड है बकरम का और अस्तर का वो मैंने अपने साइड पे रख लिया है। एक लाइन स्ट्रेट ड्रॉ किया एंड then इसमें हम वन इंच एक्स्ट्रा लेंगे। वन इंच एक्स्ट्रा पे मैंने मार्क किया एंड जो हमारा बैक का ड्राफ्ट है उसको मैंने सेम टू सेम रख दिया, जैसे हाफ इंच उधर एक्स्ट्रा छोड़कर। अब जब फिटिंग की बारी आई तो हम यहाँ पे जो है सिर्फ कंप्लीट एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे। ये हो गया इस टाइप से। अब देखिए अब हम जो है यहाँ से इस पर ड्रॉ कर देंगे जो वन इंच एक्स्ट्रा था हमारा। अब जो हमारा फोल्डिंग साइड है, फोल्डिंग साइड से हम यहाँ से फोर इंच लेंगे। फोर इंच पे हमने ऐसे करके मार्क किया एंड यहाँ बॉटम से भी हम फोर इंच पे मार्क कर देंगे। अब इस लाइन को जो है हम स्ट्रेट मिला लेंगे इस टाइप से। अब हम अपर से डार्ट पॉइंट ट्वेल्व है हमारा, सो ट्वेल्व पे हम एक मार्क करेंगे इस टाइप से। अब जो ये वाला पॉइंट है यहाँ से हम एक इंच इस साइड पे और एक इंच इस साइड पे ऐसे करके हम इसका एक डार्ट ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए इस पॉइंट से इसको डायगोनली मिला के डार्ट बन जाएगा। ये देखिए अब हम इसको कट कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट का पार्ट कट हो गया है। अब हम ये ब्लाउज़ पैडेड बनाने वाले हैं तो इसके लिए हमें एक्स्ट्रा भी कट करना रहेगा। ये देखिए मैंने इस टाइप से Dhoti bakram को velvet पे चिपका लिया है, पेस्ट कर लिया है। अब ये मुझे जो पैड्स हैं उसको अटैच करने के लिए एक लेयर और चाहिए, तो मैं बस बचे हुए Fabric से ऐसे करके इसको कट कर लूँगी। अब आई स्लीव्स की बारी। स्लीव्स हमारी वही ट्वेल्व इंच है plus one inch thirteen inch, one fourth of chest हमारा Armhole के लिए हो गया एंड हाफ ऑफ बॉटम। जैसे हम हमेशा बनाते हैं वैसे ही हमने स्लीव्स को ड्राफ्ट कर लिया है। अब ये फ्रंट जो पार्ट है उसको मैंने लिया है, जो हमारा सेंटर पार्ट था फ्रंट का, इसमें हम नेक ड्रॉ करेंगे। सो थ्री इंच हमारा ब्रॉडनेस रहेगा एंड यहाँ से जो लेंथ है वो मैं टेन इंच रखने वाली हूँ। ये इस टाइप से, ये वी नेक है तो टेन इंच भी इतना कोई ज़्यादा होता नहीं है, आप जैसे कि देख ही लोगे अभी। एंड then ये मैंने इसको हल्का सा कर्व शेप में ड्रॉ कर लिया एंड इसको कट कर दिया। सो इट्स डन. ये देखिए अब ये जो बचा हुआ है मेरे पास velvet, इससे मैं स्लीव्स को कट कर लूँगी। इसके लिए मैंने डबल फोल्ड किया एंड ऐसे करके स्लीव्स कट कर लिया।
अब देखिए इसमें मैंने पैड ले लिए हैं 38 साइज़ के एंड uh, ये जो है ब्लाउज़ अब हम इसको स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले बैक पार्ट लेंगे, इसके सीधे पे जो है हम अस्तर रखेंगे और कंप्लीट ऐसे करके इसको स्टिच कर देंगे, कंप्लीट नेक और बैक एवरीथिंग ऐसे करके। और सेम टू सेम हम दूसरा पार्ट भी कर लेंगे। इसको हम पलट लेंगे ऐसे नॉचेस करके, पलटने के बाद फिर आप इसमें प्रेस लगा लीजिए, सो ये बैठ जाएगा। ये है फ्रंट पार्ट। फ्रंट पार्ट में ये एक अस्तर मैंने इसके साथ अटैच किया है एंड दूसरा अस्तर पैड लगेगा उसमें। सो, मैंने इसको ऐसे रखा सीधे पे सीधा एंड इसको कंप्लीट स्टिच कर लूँगी मैं Shoulder तक। ये इस टाइप से स्टिच हो गया। सेम टू सेम हम दूसरे साइड जो दूसरा पार्ट है उसको भी हम स्टिच कर लेंगे। हाँ, यहाँ से भी हम इसको इस साइड से स्टिच कर लेंगे इस टाइप से। सेम टू सेम हम जो पैड्स वाले आ, है लेयर उसको भी हम अटैच कर लेंगे। ये देखिए ये मैंने अटैच कर लिया है। अब हमको इसमें सिर्फ पैड्स को अटैच करना है। तो पैड्स को अटैच, ये हमारा डार्ट पॉइंट है, हम सिंपल पैड का मिड पॉइंट लेंगे और वहाँ पे रखेंगे ऐसे करके एंड इसको सीधे स्ट्रेट स्टिच कर देंगे जैसे हम स्टिच करते हैं। ये स्टिच हो गए हमारे दोनों पैड्स, ये हो गया। अब देखिए ये पैड वाला पोर्शन भी स्टिच हो गया है। अब ये इसके ऊपर हमने इसको ऐसे रखा एंड इसको हम स्टिच कर देंगे। जैसे हमने बैक पार्ट को स्टिच किया वैसे ही हम नेक को भी फिनिश कर देंगे। इसमें ऑलरेडी हमने Dhoti bakram लगाया हुआ है, सो that हमको इसमें एक्स्ट्रा बकरम लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्ट नेक को पलट सकते हो और आप किसी भी टाइप का शेप इस Dhoti bakram वाले ब्लाउज़ में दे सकते हो। ये देखिए Dhoti bakram यूज़ करने का एक इसीलिए मैंने इसको किया है क्योंकि जो velvet है वो सिलाई करने पे खसकता है। अब देखिए शोल्डर्स को हम जॉइन कर लेंगे। Shoulder जॉइन करने के लिए मैंने इस टाइप से इसको भी हम अंडरग्राउंड जॉइन कर लेंगे सो that एकदम फिनिश्ड ब्लाउज़ बने। ये हो गया, एक्स्ट्रा कट कर देंगे। सेम टू सेम दूसरा Shoulder भी हम जॉइन कर लेंगे। ऐसे किया। अब अस्तर के लेयर को इसके ऊपर ओवरलैप किया एंड इसको हमने स्टिच कर लिया। ये इस टाइप से Shoulder स्टिच हो गया है। ये देखिए कितने अच्छे से फिनिश हुआ है। ये देखिए बैक भी है, ये ऐसे करके इस पर टॉप सीम भी लगा सकते हैं आप। अब ये जो पोर्शन है ये थोड़ा सा ऐसा हो रहा है कर्व में, हम इसको भी स्ट्रेट करेंगे। बैक से हम इसको मिला लेंगे क्योंकि बैक हमारा परफेक्ट है। अब देखिए इतना सारा एक्स्ट्रा पार्ट है उसको हम कट कर देंगे हाफ इंच एक्स्ट्रा लेके। अब इसमें हम एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे ताकि हम जो एक्स्ट्रा को कट करें तो हमारा ब्लाउज़ खुले ना।
ये हो गया। अब इसको हमने ऐसे करके कट कर लिया। अब देखिए ये हमने, हमारे पास थोड़ा जो एक्स्ट्रा Fabric था उसको हमने ऐसे करके पट्टियों के रूप में स्टिच कर लिया है। अब इसको हम जो फ्रंट पार्ट है उसको पट्टी से फिनिश कर देंगे। हम चाहें तो इसको भी हम पलट सकते हैं, बट पट्टी से फिनिश करेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। ऐसे करके हमने इसको लगाया एंड then इसके ऊपर हमने टॉप सीम से स्टिच कर दिया, जैसे हम बहुत टाइम इसको देख चुके हैं पट्टी लगाना। अब हम इसको फोल्ड कर देंगे। आप थोड़ा सा बखिया स्टिचिंग से इसको फोल्ड कीजिए, बाद में आप इसमें हेमिंग कर सकते हैं। सो ये डन। अब हम इसमें फिटिंग लगाएंगे तो पहले हम इसे सीधे वाले जो पार्ट है उस पर लगा लेंगे। अब इसको हमने इसे उल्टा कर लिया सो that इसमें हमको इंटरलॉक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अपर चेस्ट हमारा 9.5 रहेगा, 1/4 ऑफ चेस्ट ये हो गया। एंड वेस्ट हमारी रहेगी 32, तो उसका 1/4 हो गया 8 इंच। देखिए ये अब ऐसे करके हम इसमें फिटिंग लगा लेंगे, दो स्टिचिंग लगा लेंगे, एक मार्जिन वाली स्टिचिंग और एक फिटिंग वाली स्टिचिंग। सेम टू सेम हम दूसरे पार्ट पे कर लेंगे। 38 एंड 32 वेस्ट हमारा। सो, इस टाइप से ये हमारी फिटिंग हो गई। अब मैंने स्लीव्स भी ऑलरेडी रेडी कर लिया है। सो, अब हम इसमें स्लीव्स अटैच करेंगे। ये देखिए इसका ये फ्रंट पार्ट है। अब हम इसमें मैंने स्लीव्स भी अटैच कर लेनी है, जैसे हम सिंपल हर कपड़े में करते हैं। और ये इस टाइप से मेरी स्लीव्स अटैच हो गई हैं इसमें। आप चाहें तो इसमें आप लेस लगा सकते हैं, आप चाहो तो आप इसे ऐसे भी पहन सकते हो, आप पर डिपेंड करता है। सो ब्लाउज़ कंप्लीट है।
सो ब्लाउज़ रेडी होने के बाद मैंने इसे पहना है एक अपनी पुरानी साड़ी के साथ। सो ये ब्लाउज़ का बैक है, इसमें मैंने डोरी लगा ली ऊपर और नीचे सिंगल हुक। ये इसका फ्रंट लुक है। अब आप देखकर बताइए कि आपको इसकी फ़िटिंग और ये ब्लाउज़ कैसा लगा है। आप चाहें तो इसमें लेस भी लगा सकते हैं अकॉर्डिंग टू आपके साड़ी और लहंगा के लेस के मैचिंग का। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा and thank you so much for watching.